नमस्कार साथियों, सिंथेसिस के अंतर्गत जो आपकी एक्सरसाइज नंबर फोर्थ दी है, जीरंड अथवा नाउन से पहले प्रपोजिशन का प्रयोग करके दो या दो से अधिक सिंपल सेंटेंस एक नए सिंपल सेंटेंस का निर्माण करना, इसका कंप्लीट सॉल्यूशन हम देखेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, my brother is ill, मेरा भाई बीमार है, he has a high fever, उसे तेज बुखार है। तो आप हिंदी में कंबाइन करेंगे तो कैसे कहेंगे, मेरा भाई तेज बुखार से पीड़ित है। तो से साथ के लिए आपने प्रपोजिशन पढ़ा है विद, क्या पढ़ा है दोस्तों, विद आपने पढ़ा है। तो आपको कुछ नहीं करना है, my brother is ill, यहाँ से आप इसे हटा देंगे और लिख देंगे with a high fever, with a high fever, ठीक है, यह आपका आंसर बनके तैयार हो जाएगा, मेरा भाई तेज बुखार से पीड़ित है। अगला देखिए, ही सॉ the moon, उसने चंद्रमा देखा, ही बिकेम glad, और वह प्रसन्न हो गया। हिंदी में कंबाइन करें, चंद्रमा देखने पर वह प्रसन्न हो गया। चंद्रमा देखने पर, पर के लिए आप लिख देंगे ऑन, सी का आपको फर्स्ट फॉर्म लिखना है, इसी में आप I N G add कर देंगे, सीइंग, यह जीरंड बन गया। On seeing the moon, on seeing the moon, चंद्रमा देखने पर, कॉमा, ही बिकेम glad. अगला क्वेश्चन देखिए, he gave them his advice, उसने उन्हें अपनी सलाह दी, ही हेल्प्ड देम liberally, और उसने उनकी उदारतापूर्वक मदद भी की। यही क्वेश्चन 2023 में 316 जेड बी सेट में आपसे पूछा है। तो देखिए इसमें कैसे कहेंगे, अपनी सलाह देने के अतिरिक्त उसने उनकी उदारतापूर्वक मदद भी की, के अतिरिक्त, तो इसके लिए प्रपोजिशन आप बिसाइड्स का प्रयोग करते हैं, तो आप लिखेंगे बिसाइड्स, उसके बाद गिव का जीरंड फॉर्म लिख देंगे आप giving, besides giving his, besides giving them, them his advice, his advice, comma लगाने के बाद लिख देंगे ही हेल्प्ड देम liberally, यानी कि उन्हें अपनी सलाह देने के अतिरिक्त उसने उनकी उदारतापूर्वक मदद भी की। अगला देखिए, I bought a watch, मैंने एक घड़ी खरीदी, I paid R S five hundred for this, और मैंने इसके लिए पाँच सौ रुपये अदा किए। तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है यहाँ किसकी बात कर रहा है वो, कीमत की। तो आप हिंदी में कैसे कहेंगे, मैंने पाँच सौ रुपये के बदले में, तो के बदले में भी आपको फॉर का प्रयोग करना है, के लिए के भी लिए भी फॉर का प्रयोग करना है, के बदले में यानी प्राइस की बात करें, ठीक है। तो आप सबसे पहले लिखेंगे I bought, I bought a watch, I bought a watch for R S five hundred, R S five hundred, ठीक है, यह आपका आंसर बन जाएगा, मैंने पाँच सौ रुपये के बदले में एक घड़ी खरीदी। अगला क्वेश्चन देखिए, you help me, आपने मेरी मदद की, I would have been drowned, मैं डूब गया होता। तो आप देखें वुड have I, तो आप चाहें तो शुरुआत में ही विदाउट का प्रयोग कर सकते हैं या फिर इस सेंटेंस को पहले लिख सकते हैं, I would have been drowned, मैं डूब गया होता, विदाउट यानी कि के बिना। अब यहाँ आप लिख देंगे your help, your help, help यहाँ नाउन बन गया, मैं आपकी मदद के बिना डूब गया होता। अगला क्वेश्चन देखिए, He behaved rudely with me, उसने मेरे साथ अभद्र व्यवहार किया। I was quite displeased, और मैं बहुत निराश हो गया। डिस्प्लीज्ड माने नाखुश हो गया। तो आप कैसे कहेंगे, मैं उसके अभद्र व्यवहार से, मैं उसके अभद्र व्यवहार से काफ़ी अप्रसन्न हो गया। तो सबसे पहले लिखेंगे I was quite displeased, मैं अत्यधिक डिस्प्लीज्ड निराश हो गया। At preposition, at his rude, rude behaviour, rude behaviour. दूसरे प्रकार से भी आप इसे बना सकते हैं। दूसरे प्रकार से कैसे लिख सकते हैं आप, आपको शुरू में ही लिखना होगा on, on his, his behaving, behaving यह Gerund बन जाएगा। On his behaving rude comma I was quite displeased. ठीक है, पहले वाला ज़्यादा बेहतर है। अगला क्वेश्चन है, he has failed many times, वह कई बार असफल हो चुका है। He still hopes to succeed, उसे अभी भी सफल होने की उम्मीद है। तो आप कैसे कह सकते हैं, कई बार असफल होने के बावजूद, के बावजूद के लिए आप जानते हैं in spite, in spite of, in spite of many, many failures, failures, यानी कि कई बार असफल होने के बावजूद comma he still, he still hopes to succeed. ठीक है, यह क्वेश्चन आपका बन जाएगा। I bought a pen, मैंने एक पेन खरीदा। I got it for ten rupees, और मैंने इसके लिए दस रुपये प्राप्त किए। नहीं दोस्तों, यहाँ सोल्ड होना चाहिए था, पर छोड़िए उसे। तो आप कैसे कहेंगे, मैंने दस रुपये के बदले में एक पेन खरीदा, तो बस इसे हटा दीजिए, पूरा बना बनाया है। देखिए, I bought a pen for ten rupees, मैंने दस रुपये के बदले में एक पेन खरीदा। ठीक है, अगला देखिए, he was a poor man, वह एक गरीब व्यक्ति था। He was of an independent spirit, लेकिन वह एक स्वतंत्र मनोभाव वाला व्यक्ति था। तो यहाँ ऑफ पहले से ही लगाए तो आपको कुछ नहीं कर देना है, इसे हटा देना है, क्योंकि ये आपके पास पहले से ही है। तो he was a poor man of an independent spirit. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, she heard the news she fainted, तो आप कैसे कहेंगे, खबर सुनने पर वह मूर्छित हो गई। तो आप लिखेंगे on hearing, on hearing the news, on hearing the news comma she fainted, she fainted, वह मूर्छित हो गई। अगला क्वेश्चन देखिए, I could not come, वो sorry, he could not come, वह आ ना सका। He was ill, वह बीमार था। तो आप कैसे कह सकते हैं, he could not come due to, due to, और यहाँ लिख देंगे इलनेस, या नाउन बन जाएगा, यानी कि वह बीमार होने के कारण आ ना सका। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, I reached the station, मैं स्टेशन पहुंचा। I bought tickets, और मैंने टिकटें खरीदी। तो आप कह सकते हैं आफ्टर, आफ्टर रीचिंग, यह जीरन फॉर्म हो जाएगा, after reaching the station, the station यानी स्टेशन पहुँचने के बाद, कॉमा आई बॉट टिकट्स, मैंने टिकटें खरीदी। आफ्टर की जगह पर आप ऑन का भी प्रयोग कर सकते हैं, यानी कि स्टेशन पहुँचने पर मैंने टिकट खरीदी। अगला देखिए, ही फ्लैड, वह भाग गया। He had seen a bear coming, और उसने एक भालू को आते हुए देखा। तो आप कहेंगे सबसे पहले ऑन सीइंग, यानी कि देखने पर, ऑन सीइंग देखने पर, a bear coming, a bear coming, तो इसका हिंदी होगा यानी कि एक भालू को आता हुए देखने पर, कॉमा ही फ्लेड, वह भाग गया। अगला क्वेश्चन देखिए, ही वॉज अरेस्टेड, वह गिरफ्तार हो गया या कर लिया गया। आई हर्ड द न्यूज, मैंने खबर सुनी। I went to the police station, मैं पुलिस स्टेशन गया। तो आप कैसे कहेंगे, उसके गिरफ्तार होने की खबर सुनने पर I went to the police station, मैं पुलिस स्टेशन गया। तो on hearing the news, news of his, अब अरेस्टेड का हो जाएगा noun form arrestment, arrestment comma I, उसके बाद जोड़ दीजिए I went to the police station. On hearing the news of his arrestment, उसके गिरफ्तार, गिरफ्तारी की खबर सुनने पर मैं पुलिस स्टेशन गया। अगला देखिए, he returned safely all were glad, तो आप कैसे कहेंगे, उसके सुरक्षित लौटने पर सभी प्रसन्न हो गए। तो on returning, on returning, on returning safe, या हिज सेफ भी आप लिख सकते हैं, हिज सेफ ज़्यादा बेहतर रहेगा। ऑन रिटर्निंग हिज सेफ, उसके सुरक्षित लौटने पर ऑल वर सेटिस्फाइड, सभी प्रसन्न हो गए। अगला देखिए, ही रोट अ बुक, उसने एक किताब लिखी। The book was on translation, और किताब ट्रांसलेशन पर थी। तो देखिए यहाँ द बुक की ज़रूरत नहीं है, वॉज की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा ऑन से ही जोड़ देंगे। He wrote a book on translation, उसने ट्रांसलेशन यानी अनुवाद पर एक किताब लिखी। Sohan sold his house, he sold it for fifty thousand rupees. तो यह भी आसान है कि बदले में बात कर रहा है तो फॉर पहले से ही लगा हुआ है, ठीक है। Sohan sold his house for fifty thousand rupees. अगला देखिए, her uncle died, she heard the news, she wept. तो आप कैसे कहेंगे, अपने अंकल की मृत्यु की खबर सुनने पर वह रोया। तो कैसे लिखे, रोई, सॉरी रोया नहीं रोई। तो आप लिखेंगे on hearing, on hearing the news, news of her uncle apostrophe S, और डाइड का नाउन फॉर्म बन जाएगा death comma she wept. On hearing the news of her uncle's death she wept. अपने अंकल की मृत्यु की खबर सुनने पर वह रोई। अगला देखिए, she met an old man in the street, he had a book in his hand. तो देखिए कभी-कभी विद का प्रयोग बाला बाली के अर्थ में भी निकल आता है, तो आप कैसे कहेंगे, वह अपने हाथ में एक किताब वाले व्यक्ति से गली में मिली। तो आप यहाँ लिख देंगे विद, विद अ बुक। तो आपका आंसर हो जाएगा she met an old man in the street with a book in his hand. ठीक है, अगला क्वेश्चन आपको कमेंट में बनाना है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, जस्ट हमने अभी 18 क्वेश्चन को किया है, उसी पर आधारित है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।